नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN GANGA चैनल पर। हिंदू पंचांग के अनुसार आषाढ़ माह के कृष्ण पक्ष की एकादशी के दिन yogini ekadashi का व्रत रखा जाता है। Yogini ekadashi के दिन भगवान विष्णु की पूजा अर्चना करने का विधान है। मान्यता है कि yogini ekadashi के दिन भगवान विष्णु की पूजा अर्चना करने से सभी प्रकार की मनोकामनाएं पूरी होती हैं। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि साल 2024 में yogini ekadashi kb hai, 1 या 2 July को एकादशी की तिथि क्या रहेगी, व्रत की विधि क्या है, की कथा क्या है और पारण का समय क्या रहेगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगामी एकादशी व्रत की तिथियों की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। Yogini ekadashi के दिन व्रती को ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान आदि से निवृत्त हो जाना चाहिए। उसके पश्चात स्वच्छ वस्त्र धारण करें, घर के पूजा स्थल की अच्छी प्रकार से साफ सफाई करें, घी का दीपक प्रज्वलित करें और व्रत का संकल्प लें। लकड़ी की साफ चौकी पर पीले रंग का वस्त्र बिछाकर भगवान विष्णु की मूर्ति या तस्वीर की स्थापना करें। पंचामृत से स्नान कराएं, श्रृंगार करें, वस्त्र, पीले फूल, फल, माला, चंदन, धूप, दीप, शक्कर, हल्दी, तुलसी के पत्ते, पान के पत्ते और सुपारी आदि अर्पित करें। भगवान विष्णु के मंत्रों का जाप करें, विष्णु चालीसा का पाठ करें, yogini ekadashi व्रत की कथा को पढ़े या सुने, भगवान विष्णु को भोग लगाएं, भगवान विष्णु की आरती करें। शाम के समय फलाहार करें। अगले दिन द्वादशी तिथि पर शुभ मुहूर्त में व्रत का पारण करें। साल 2024 में yogini ekadashi 2 July 2024 दिन मंगलवार को है। पारण का समय रहेगा 3 July 2024 दिन बुधवार को सुबह पाँच बजकर अट्ठाईस मिनट से सात बजकर दस मिनट तक। पारण तिथि के दिन द्वादशी समाप्त होने का समय रहेगा सुबह सात बजकर दस मिनट पर। एकादशी तिथि का आरंभ होगा 1 July की सुबह दस बजकर छब्बीस मिनट पर और समाप्ति होगी 2 July की सुबह आठ बजकर बयालीस मिनट पर। Yogini ekadashi की व्रत कथा के अनुसार स्वर्गधाम की अलकापुरी नामक नगरी में कुबेर नाम का एक राजा रहता था। वो शिव भक्त था और प्रतिदिन भगवान शिव की पूजा किया करता था। हेम नाम का एक माली पूजन के लिए उसके यहाँ फूल लाया करता था। हेम की विशालाक्षी नाम की सुंदर स्त्री थी। एक दिन वो मानसरोवर से पुष्प तो ले आया, लेकिन कामासक्त होने के कारण वो अपनी स्त्री से हास विनोद तथा रमण करने लगा। इधर राजा उसकी दोपहर तक राह देखता रहा। अंत में राजा कुबेर ने सेवकों को आज्ञा दी कि तुम लोग जाकर माली के ना आने का कारण पता करो, क्योंकि वो अभी तक पुष्प लेकर नहीं आया। सेवकों ने कहा कि महाराज, वो पापी अतिकामी है, अपनी स्त्री के साथ हास विनोद और रमण कर रहा है। ये सुनकर कुबेर ने क्रोधित होकर उसे बुलाया। हेम माली राजा के भय से कांपता हुआ उपस्थित हुआ। राजा कुबेर ने क्रोध में आकर कहा, अरे पापी, नीच, कामी, तूने मेरे परम पूजनीय ईश्वरों के ईश्वर श्री शिव महाराज का अनादर किया है, इसलिए मैं तुझे श्राप देता हूँ कि तू स्त्री का वियोग सहेगा और मृत्यु लोक में जाकर कोढ़ी होगा।
कुबेर के श्राप से हेममाली का स्वर्ग से पतन हो गया और वह उसी क्षण पृथ्वी पर गिर गया। भूतल पर आते ही उसके शरीर में श्वेत कोढ़ हो गया। उसकी पत्नी भी उसी समय अंतर्धान हो गई। मृत्युलोक में आकर माली ने महान दुख भोगा। भयानक जंगल में जाकर बिना अन्न और जल के भटकता रहा। रात्रि को निद्रा भी नहीं आती थी, परंतु शिवजी की पूजा के प्रभाव से उसके पिछले जन्म की स्मृति का ज्ञान अवश्य रहा। एक दिन घूमते घूमते वो मार्कंड ऋषि के आश्रम में पहुंचा, जो ब्रह्मा से भी अधिक वृद्ध थे और उनका आश्रम ब्रह्मा के सभा के समान लगता था। हेममाली वहां जाकर उनके पैरों में पड़ गया। उसे देखकर मार्कंड ऋषि बोले, तुमने ऐसा कौन सा पाप किया है जिसके प्रभाव से ये हालत हो गई? हेममाली ने सारा वृत्तांत कह सुनाया। ये सुनकर ऋषि बोले, निश्चित ही तूने मेरे सम्मुख सत्य वचन कहे हैं, इसलिए तेरे उद्धार के लिए मैं एक व्रत बताता हूँ। यदि तू आषाढ़ माह के कृष्ण पक्ष की योगिनी नामक एकादशी का विधि पूर्वक व्रत करेगा तो तेरे सारे पाप नष्ट हो जाएंगे। ये सुनकर हेममाली ने अत्यंत प्रसन्न होकर मुनि को साष्टांग प्रणाम किया। मुनि ने उसे स्नेह के साथ उठाया। हेममाली ने मुनि के कथानुसार विधि पूर्वक yogini ekadashi का व्रत किया। इस व्रत के प्रभाव से हेममाली अपने पुराने स्वरूप में आकर वह अपनी पत्नी के साथ सुखपूर्वक रहने लगा। मेरे वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।